Polly, how can we change our bad habits to good one? अच्छा प्रश्न है पॉली का। पॉली सारे प्रश्न जो है कहीं ना कहीं बहुत प्लान्ड और सोच समझ के अच्छे से पूछती है। तो पॉली का प्रश्न है कि हैबिट्स को कैसे चेंज करें, अगर बैड हैबिट्स को गुड हैबिट्स में कैसे कन्वर्ट करें। हैबिट्स को थोड़ा समझेंगे पहले। हैबिट्स जो हैं ना तो गुड होती हैं ना बैड होती हैं। हैबिट्स हैबिट्स होती हैं, बल्कि वो कहें कि वो एक पैटर्न का हिस्सा है, वो हमारे अनकॉन्शियस का एक पार्ट है, वो हमारी जो है एक सोई हुई प्रवृत्ति से जो है वो चीज़ें निकलती हैं। हैबिट की ज़रूरत है डेफिनेटली, क्योंकि नहीं तो आप जो है दिन भर के जो काम होते हैं वो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बॉडी और माइंड क्या करता है, उन, उन कामों को जो है, उन पैटर्न्स को अपने अंदर जो है उतार लेता है और फिर वो हैबिट्स बन जाती हैं। अब ऐसी हैबिट्स हैं जो कंपल्सिव हैबिट्स हैं, जैसे कि रोज़ सुबह आप जो है ब्रश करते हो, नहाते हो, तैयार होते हो, ऑफिस के लिए निकलते हो, गाड़ी चलाते हो, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कंपल्सिव हैबिट्स हैं, जो ज़रूरत है ही है, जो, जो आपको चाहिए ही चाहिए। अगर आपको इनको रोज़ सीखना पड़े तो आप जो है कोई काम नहीं कर पाओगे। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे कंपल्सिव हैबिट्स चाहिए, लेकिन एक कंपल्सिव हैबिट्स के पीछे बस अब हमने जो है, जो इस मार्ग पे जाता है spirituality के, जो कॉन्शियसनेस के मार्ग पे जाता है, वो इनके पीछे जो है बस एक कॉन्शियसनेस एक क्रिएट करना शुरू कर देता है। तो वो उन कंपल्सिव हैबिट्स के पीछे जो है वो बस थोड़ा जाग के पीछे खड़ा हो जाता है। वो ये देखता है कि कुछ जो है मुझसे बेहोशी में ना हो। तो जब हम हैबिट्स बात कर रहे हैं तो हैबिट्स जो हैं कुछ ऐसे काम जिसको आपने रिपीट करा है, शुरू में आपने उनको पकड़ा था, अब हैबिट ने जो है अब आपको पकड़ लिया। अब अच्छे या बुरे दोनों ही कहीं ना कहीं हैबिट पैटर्न है और दोनों ही अनकॉन्शियस पैटर्न है। एक सोए व्यक्ति के भीतर जो है वो हैबिट्स के पीछे खड़ा हो जाता है, वो कॉन्शियसनेस जो है उसके पीछे जो है उनके पीछे आ जाती है, उन हैबिट्स के पीछे। और धीरे-धीरे फिर वो हैबिट्स तो रहती हैं, लेकिन हम पीछे जो हैं खड़े रहते हैं। जब हम खड़े रहते हैं पीछे, जब हमारी भीतर पीछे जो है एक कॉन्शियसनेस बनी रहती है, तो अपने आप बड़ा नेचुरली जो है आप भीतर जागे हुए हैं। उस जागे हुए होने के कारण जो है जो आदतें नेगेटिव हैं उसको जो है आप ड्रॉप करना शुरू कर देते हो। जो आदतें पॉजिटिव हैं उसको आप जो है अपनी लाइफ में अलाउ कर देते हो। लेकिन एक चीज़ हमेशा याद रखने की बात है, नेगेटिव हैबिट्स या पॉजिटिव हैबिट्स, अच्छी या बुरी आदतें, दोनों ही अनकॉन्शियस के पैटर्न्स हैं। ये ज़रूर अच्छा है कि अच्छा हो कि एक आदमी जो है पॉजिटिव पैटर्न्स को जो है अपना ले अपनी लाइफ में, तो उसकी लाइफ थोड़ी ऑफकोर्स डेफिनेटली बेटर होगी। लेकिन अगर पीछे अगर कॉन्शियसनेस नहीं है तो कोई भी आपके पास हैबिट पैटर्न हो, अच्छे या बुरे, it will not matter at all, वो किसी काम के नहीं है। कुछ ऐसा समझो कि एक व्यक्ति जो है, एक जिसको हम बुरा बोलते हैं, वो शराब पीता है, सिगरेट पीता है, अनकॉन्शियस है। These are the bad habits, जिसको आप बैड हैबिट्स बोलते हो। फिर एक व्यक्ति है जो जिसको हम अच्छा कहते हैं, ये शराब नहीं पीता, सिगरेट नहीं पीता, he, he lives a very disciplined life, बहुत जो है अपने अंदर, उसके अंदर ये रहता है कि वो अच्छी अच्छी चीज़ें करेगा। इसको आप अच्छ-, इसको जो है आप सोच रहे हो these are good habits, but ये भी अनकॉन्शियस ही है। उसका भी it is very much equal to the bad habits. कुछ ऐसा समझो कि आप एक मंत्रा का इस्तेमाल कर रहे हो और आप बोल रहे हो भीतर राम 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 राम, ठीक है। अब वो जो राम के बोलने में जो है, वो जो हैबिट पैटर्न है, उसमें आप भीतर से जो है सो चुके हो, उसमें जो है वो अनकॉन्शियसली वो एक हैबिट का एक पैटर्न बन गया। अब इस तरह के बोलने को जो है कोई इसका जो है इतना महत्व नहीं है। अब और एज कंपेयर टू अगर आप कोई एक ऐसा नाम बोल दो और पीछे जो है कॉन्शियसनेस हो, तो वो भी काम करता है। फॉर एग्जाम्पल कि अब आप राम बोल रहे थे अनकॉन्शियसली, उसका कोई इतना यूज नहीं था क्योंकि आप सोए हुए थे। अब आप कोका कोला बोल लो भीतर से, लेकिन जाग के बोल रहे हो, तो कोका कोला भी जो है अपने आप में जो है बड़ा पॉजिटिवली जो है वो काम करना शुरू कर देगा आपके लिए। आपके लिए वो मिरेकल का काम हो जाएगा आपके लिए। आप ये डिस्कवर करोगे कि माय गॉड, कोका कोला जो है वो it's a very beautiful mantra. सिर्फ एक ही डिफरेंस पड़ गया पीछे, डिफरेंस एक ही पड़ गया है कि आपकी जो है कॉन्शियसनेस जो है पीछे आ गई उस मंत्रा के।
कुछ भी करना है, सारा का सारा जो है प्रयास ये रहना चाहिए कैसे हम जाग सकें, कैसे हमारे भीतर की भीतर का जो है जागरण बढ़ सके। और हम कुछ भी काम जो करें उसके पीछे जो है हमारी एक जाग बनी रहे। एक बहुत ब्यूटीफुल एक बुद्ध के साथ की एक घटना है। घटना कुछ ऐसी है कि भगवान बुद्ध जो है अपने शिष्य आनंद के साथ बात कर रहे थे और बात करते करते जो है उन उनके मुंह पे एक मक्खी बैठी और एकदम से उन्होंने जो है उड़ा दी। भगवान बुद्ध की बात कर रहे हैं। और फिर वो बोल रहे थे तो उनको एक बारी को जो एकदम से रियलाइज हुआ कि अरे मैंने मक्खी को ऐसे ही उड़ा दिया। तो वो आनंद से बात करते करते जो है रुके, उन्होंने कहा कि रुको आनंद। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने अपने हाथ को दोबारा लेके गए और उन्होंने बड़ा कॉन्शियसली जो है उस हाथ को जो है वो करा, कॉन्शियसली मक्खी को उड़ाया। तो तो शिष्य आनंद ने जो है उन्होंने पूछा कि ये हमें समझ नहीं आया, मक्खी तो पहले ही उड़ चुकी थी, अब दोबारा से उड़ाने की क्या ज़रूरत थी? तो भगवान बुद्ध ने कहा कि पहले जो है तुमसे बात कर रहा था और उस बात करने में जो है अनकॉन्शियसली जो है मेरा हाथ चल गया, मैं पीछे खड़ा नहीं था। अब दूसरी बार जो है मैंने जब हाथ चलाया है तो मैं पीछे खड़ा हुआ हूं और वो मेरे लिए सबक है, वो मेरे लिए लेसन है कि मैं कुछ भी काम कि अगर वो हैबिट पैटर्न भी है तो उसको जो है मैं कॉन्शियसली करना चाहता हूँ, उसको जो है मैं अनकॉन्शियसली नहीं होने देना चाहता। सो लाइफ के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उसके भीतर तो पीछे जो है एक कॉन्शियसनेस जोड़ते चले जाओ, उसमें एक जाग पैदा होते जाए। तो इतनी फिक्र नहीं करनी पड़ेगी कौन सी बैड हैबिट है, गुड हैबिट्स हैं। अभी बैड हैबिट और गुड हैबिट जो है इक्विवेलेंट है। अगर आपके पीछे की कॉन्शियसनेस अगर नहीं है तो बैड और गुड इक्विवेलेंट है, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप जब सो ही रहे हो, अब आप क्या सपना देख रहे हो, बुरा सपना देख रहे हो, अच्छा सपना देख रहे हो, इससे क्या मैटर कर जाएगा? सो तो आप रहे हो। सारा फर्क तब पड़ता है जब आप भीतर से जागे हो।
जागने में सब चीज़ें बदल जाती हैं। कॉन्शियसली जब आपकी एक अप्रोच रहती है हर चीज़ के प्रति, तो सब चीज़ें जो है चेंज हो जाती हैं। सो इंस्टेड ऑफ, और फिर कहीं ना कहीं प्रश्न में ये भी बात है कि कैसे गुड हैबिट्स को, कैसे वो जो बैड हैबिट्स हैं वो गुड हैबिट्स में कन्वर्ट हो जाए। जो हैबिट्स हैं, अब किसी की एक समझो एक आदत है चाय पीना, वो चाय पीना जो है उसको नुकसान करती है, अभी के लिए उसकी ये हैबिट है। ऊपर से आप इसको बोल रहे हो ये बैड हैबिट है, ये ख़त्म होनी चाहिए, लेकिन गहरे में जो अभी आपका सिस्टम है, जो आपका बॉडी और माइंड है, वो यही समझता है कि ये जो चाय पीना है ये बड़ा सुखद है, ये बड़ा, ये बहुत अच्छी फीलिंग देता है मुझे। तो ऊपर से तो आप इसको बैड बोल रहे हो, लेकिन भीतर से ये आपके लिए एक गुड हैबिट है। मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि वो सारी चीज़ें जो आपके बॉडी और माइंड गुड समझते हैं, वो उसको नहीं छोड़ते हैं। जिस चीज़ से भी सुख मिलता है, जिससे, जिस चीज़ से भी आपको अच्छा लगता है, आपका बॉडी और माइंड समझता है कि ये मेरे लिए गुड हैबिट है। अब आप ऊपर से, आपको बाहर से पता चलता है, जब आप डिस्टेंस क्रिएट करते हैं तो आपको ये भी दिखता है कि ये चाय पीना मेरे लिए ठीक नहीं है, इससे मुझे जलन होती है, ये मुझसे मुझे भूख नहीं लगती है, और इश्यूज जो हैं होते हैं आपको। तो ऊपर से तो आपका जो है एक सिंपली एक थॉट आपको क्रिएट हो गया कि ये आपके लिए बैड है, लेकिन एग्जिस्टेंशियली अभी बॉडी और माइंड को जो है उस चीज़ का फीलिंग नहीं आया, उस चीज़ को पता नहीं चला है। तो जब तक कि अंदर से आपको क्लैरिटी के साथ चीज़ें नहीं दिख जाती, कि आपकी बॉडी और माइंड को एक चीज़ समझ में नहीं आ जाती कि ये मेरे लिए बैड है, तब तक वो जो हैबिट है वो कंटिन्यू रहती है। फॉर एग्जाम्पल, आपको ये पता है कि जहर खाने से आप मर जाओगे। अब मैं जितना मर्जी आपके लिए कोशिश करूं, आपको जितना मर्जी कन्विंस करूं कि अरे ये जहर बहुत बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा जहर है, इसको पी लो, आप नहीं पियोगे ना, क्योंकि आपको पता है कि इस, इसका क्या काम है, ये क्या करेगा आपके साथ। तो जब आपकी बॉडी और माइंड को जब एक चीज़ की रियलाइजेशन जब तक नहीं होती ना, तब तक आपकी जो गुड और बैड हैबिट्स हैं, जो इस तरह से चीज़ें चल रही हैं, वो चलती रहती है।
सो इसकी फिक्र मत करो कि गुड हैबिट है या बैड हैबिट है। इंपॉर्टेंट ये है कि जागना शुरू करो और उस जाग से अपने आप ही आपकी जो बॉडी और माइंड है वो डिसाइड करेगा कि मुझे क्या चुनना है, कि मुझे गुड चाहिए, कि जो आपके लिए गुड है वो बड़ा नेचुरली आपका बॉडी और माइंड जो है चूज करेगा। अभी आपके लिए जो है ये एडिक्शन है, जैसे अभी आपको जो है कुछ चीज़ें जो हैं आपके बॉडी माइंड जो है क्योंकि वो चाह रहा है तो वो नहीं छोड़ पा रहा है। लेकिन जैसे जैसे एक जाग क्रिएट होगी कि अब जब आप जाग के जब आप चाय पियोगे और उस चाय पीने के अंदर जो है आपको हर चाय पीने में जो है आपको एक एहसास होगा और उस एहसास से जो है आपको जो है अपने आप ही अपने अंदर जो है ये क्लैरिटी आएगी कि ये मेरे लिए ठीक नहीं है। एक सेकेंड होल्ड करिएगा प्लीज। सो कंक्लूजन में मेरा यही कहना है कि बड़ा नेचुरली जब आप जागते हो तो अपने आप ही जो है, जो गुड है वो आपका अपने आप ही जो है हिस्सा हो जाता है और जो बैड है, जो आपके लिए ठीक नहीं है, वो अपने आप ही आपसे जो है दूर होना शुरू हो जाता है। बहुत नेचुरली जो है ये चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं। तो कंक्लूजन क्या है, एसेंस क्या है, जिस्ट क्या है, जितने जागरूक रहोगे उतनी चीज़ें जो हैं हमारे साथ जो है इन अ पॉजिटिव वे जो है वो घटेंगी। फिर ये नहीं सोचना पड़ेगा कि मुझे जो है बैड को जो है गुड में कन्वर्ट करना है। फिर अगर वो बैड अगर बाहर से दिखता भी है तो वो आपके लिए गुड है, क्योंकि आप अपनी बॉडी और माइंड को आपको समझना पड़ेगा कि वो ज़्यादा कंट्रोल में है, वो ज़्यादा समझते हैं कि आप उनके लिए क्या अच्छा है। आपके थॉट से कुछ नहीं होने वाला। आपके थॉट में अगर आपके अंदर ये बात आ रही है कि ये गुड है या बैड है, इसको मुझे करना चाहिए, इसको मुझे नहीं करना चाहिए, उस थॉट से सिर्फ कुछ नहीं होता। जब तक कि unless and until you experience, जब एक्सपीरियंस चीज़ें हो जाती हैं तो चीज़ें जो हैं अपने आप ही फिर नहीं होती। अब जैसे मैंने जो चाय का एग्जांपल दिया था, अगर आप ये जाग कर चाय पी रहे हो और आपको दिख रहा है कि you know this is what it is doing to your body, कि it is actually harming you, लेकिन जब तक वो रियलाइजेशन नहीं होती, और वो रियलाइजेशन तभी होती है जब आप उस एक्सपीरियंस से गुजर रहे होते हो कि उस वक्त आप सोए नहीं हो, उस वक्त आप जागे हुए हो। उस जागने में ही आपका जो वो जो आदत है उसको छोड़ना नहीं पड़ेगा, वो जो आदत है वो छूट जाएगी, नेचुरली ड्रॉप हो जाएगी। और वो ऐसे ड्रॉप हो जाएगी कि जिसके अंदर आपको बिल्कुल भी किसी तरह की तकलीफ नहीं होगी। फिर हम कह सकते हैं कि फिर बड़ा नेचुरली आप चूज कर पाओगे अपने लिए क्या आपको हैबिट चाहिए अपने लिए। तो जो आप करते हो वो गुड ही है। जो आपकी बॉडी और माइंड जो चूज कर रहा है वो, वो समझ रहा है कि वो उसके लिए गुड है, इसलिए उसने पकड़ा हुआ है। और जो चीज़ आपकी बॉडी और माइंड नहीं पकड़ी हुई वो आप, वो आपके सिस्टम को लगता है वो आपके लिए बैड है। जब जागरण आ गया तो फिर अपने आप ही जो है गुड आपका हिस्सा हो जाता है, बैड आपसे दूर हो जाता है।